नमस्कार दोस्तों, मैं S R Beniwal BSc second year वालों के लिए जूलॉजी का चैप्टर लेके फिर हाजिर हुआ हूँ। अपन पीछे की क्लासों में जो अध्ययन कर रही थी, आज उससे आगे की नेक्स्ट क्लास के बारे में अध्ययन करेंगे। उससे पहले मैंने कहा आपको मैं रोजाना एक सुविचार के बारे में बताऊंगा। तो आज का सुविचार है कि कोशिश आखिरी दम तक करनी चाहिए। इंसान को कोशिश आखिरी दम तक करनी चाहिए, या तो लक्ष्य हासिल होगा या अनुभव, चीज़ें दोनों अच्छी। यानी कि इंसान को कभी थकना नहीं चाहिए। ऐसे नहीं आप किसी की प्रिपरेशन कर रहे हो, एक बार फेलियर हो जाता है दोबारा उसकी कोशिश ही ना करो, नहीं, कोशिश इंसान को आखिरी दम तक करनी चाहिए और उस कोशिश से या तो इंसान को सफलता मिलेगी या अनुभव, दोनों चीज़ें अच्छी होती है। लोगों के पास अनुभव भी की, की भी है और यदि लक्ष्य मिल जाता है तो, तो मज़ा ही कुछ है। ठीक है, तो आज इस बात के साथ अपन अपनी क्लास को आगे बढ़ाएंगे। पीछे की जो अपनी क्लासें की थी उनके अंदर अपन ने वर्ग सीलेसाई के बारे में अध्ययन किया था। सीलेसाई के बाद में मैंने आपको कॉन्ड्रिक्स वर्ग से संबंधित कुछ मछलियाँ थी, उन चार मछलियों के बारे में भी यहाँ पे बताया था। आज इससे आगे अपन नेक्स्ट वर्ग की बात करेंगे, वर्ग Osthiktis यानी कि अस्थिल मछलियाँ। Osthiktis अर्थ क्या है? अस्थिल मछलियाँ। उससे पहले अपन उपास्थिल मछलियों के बारे में पढ़ा था, यानी उपास्थियों से बनी हुई अस्थिल मछलियों का अर्थ है अस्थि यानी हड्डी से निर्मित इनके शरीर का जो ढांचा होगा वो हड्डी से निर्मित होगा, हड्डी ये बात आपको ध्यान में। इससे पहले अपन ने बात की थी वो उपास्थिल मछलियाँ थी। कौन सी थी? उपास्थिल। एक होती है अस्थि, एक होती है उपास्थि। तो उपास्थि जो मुलायम होती है, जिसके अंदर हड्डी जैसा नहीं होता है, उसको जिस दिशा में सही मोड़ा जा सकता है, लेकिन जो अस्थि होती हैं या हड्डी होती है उसको हर दिशा में मोड़ा नहीं जा सकता। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि वर्ग Osthiktis है, इसके बारे में आज अपन अध्ययन शुरू करेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले जो आपके अस्थिल मछलियां हैं या यूं कहें वर्ग Osthiktis, ठीक है, इस वर्ग की जो मछलियां हैं उनके क्या सामान्य लक्षण रहते हैं, किस तरह से मछलियों की संरचनाएं होती हैं, किस तरह के उनमें जननांग होते हैं, मुख कहाँ होता है, सिर कहाँ होता है, ये पता ही आपको, अपन पीछे से बातें करते आ रहे हैं। सामान्य लक्षण का अर्थ है किसी के बारे में बात करो, जैसे मनुष्य के सामान्य लक्षणों के बारे में बात करें या किसी पशु के सामान्य लक्षणों के बारे में बात करें, बात तो वही होगी, श्वसन तंत्र कैसा है, इसमें हृदय कैसा है, श्वसन के लिए कौन से अंगों का उपयोग करता है, या इसके जो है अंग है वो जोड़ीदार होते हैं या एकल होते हैं, इस तरह के जो लक्षण हैं उनके बारे में आज अपन अध्ययन करेंगे। <coughs> सबसे पहले अस्थिल मछलियों के अंदर क्या होता है, इसमें देखो त्वचा आदर्श रूप से ड्रमी शल्कों द्वारा ढकी रहती हैं, किन्हीं में शल्कों का अभाव भी होता है। यानी इनकी जो श्रम होती है, त्वचा होती है, वो डर्मिस शल्क के द्वारा ढकी रहती हैं, लेकिन कुछ ऐसी मछलियां भी होती हैं जिनमें क्या होता है, त्वचा का या सॉरी शल्कों का अभाव पाया जाता है। इसके अंदर जो शल्क पाए जाते हैं वो दो तीन प्रकार के होते हैं, एक तो गैनोइड प्रकार के, साइक्लोइड प्रकार के और टीनोइड प्रकार के शल्क पाए जाते हैं। ठीक है, अब इनकी त्वचा के ऊपर शल्क होते हैं, ज्यादातर मछलियों के अंदर प्राय कह सकते हो, लेकिन कुछ मछलियों के अंदर शल्कों का अभाव भी पाया जाता है। ठीक है, उसके बाद में आगे नेक्स्ट है, दोनों प्रकार के पहले प्रकार के अर्थात असंयुक्त, मध्यस्थ और जोड़ीदार, यानी असंयुक्त और कैसे संयुक्त, अंश एवं श्रोणी पंख, यानी इनके अंदर जो होते हैं वो पंख पाए जाते हैं, वो असंयुक्त भी होते हैं और संयुक्त भी होते हैं, अर्थात जोड़ीदार भी होते हैं और एकल भी होते हैं। इनके अंदर श्रोणी और अंश पंख उपस्थित होते हैं जो कंकाली पंख अरों द्वारा अवलंबित रहते हैं। अवलंबित यानी घिरे रहते हैं। जो कंकाली पंख अरों के द्वारा क्या रहते हैं, घिरे रहते हैं। कौन घिरे रहते हैं? अंश और श्रोणी पंख। अंश और श्रोणी पंख दोनों तरह के इनके अंदर पंख पाए जाते हैं और वो किसके द्वारा ढके रहते हैं? कंकाली पंखों के द्वारा ढके रहते हैं। कंकाल आदर्श रूप से अस्थिल होता है। कंकाल होता है वो आदर्श रूप से कैसा होता है? अस्थिल होता है, यानी कि किसका बना होता है? अस्थियों का। ठीक है, तथा कुछ अन्य में उपास्थिल होता है, यानी कि अस्थिल के साथ साथ में इसमें कुछ ऐसे भी पाए जाते हैं जिनके अंदर उपास्थिल भी कंकाल तंत्र पाया जाता है। ठीक है, उसके बाद में बात करें अपन, इनका जो मुख है यानी कि अस्थिल मछलियां या आप कहें Osthiktis वर्ग, इससे पहले अपने कॉन्ड्रिक्स वर्ग के बारे में अध्ययन किया था। अब जो आपका वर्ग Osthiktis है, इसके क्या है, जो मुख पाया जाता है अग्रस्थ होता है, यानी मुख कहाँ होता है, अगले सिरे पर होता है, एवं दंत युक्त होता है। मुख के अंदर क्या पाए जाते हैं, दांत पाए जाते हैं, तथा नासा छिद्र मुख गुहा से संबंधित नहीं होते। नासा छिद्र होता है वो मुख गुहा का अंग नहीं होता है। ठीक है, फिर आगे हृदय द्विकोषी होता है। मछलियों के अंदर हार्ट कितने कोष का होता है, द्विकोष का। एक होता है आपके आलिंद और एक होता है निलय। क्या होता है, एक होता है आलिंद और एक होता है आपका निलय। ठीक है, अब जो हृदय आपके द्विकोषी होता है, महाधमनी और सांपों की चार जोड़ियां पाई जाती हैं। महाधमनी सांपों की कितनी जोड़ियां पाई जाती हैं, चार जोड़ियां पाई जाती हैं। और इनके अंदर जो आरबीसी होती हैं, लाल रक्त कणिकाएं, रेड ब्लड सेल, वो अंडाकार और केंद्रक युक्त होती हैं। ध्यान रखना, मछलियों के अंदर जो आरबीसी पाई जाती हैं किस वर्ग की मछलियों के अंदर? आपके Osthiktis वर्ग की जो मछलियां हैं उनके अंदर जो आरबीसी पाई जाती हैं वो अंडाकार होती हैं, साथ साथ में केंद्र की युक्त होती हैं। फिर बात करें अपन श्वसन की, श्वसन अंग की, तो श्वसन के लिए चार जोड़ी क्लोम दरारें उपस्थित होती हैं। कितनी जोड़ी? चार जोड़ी। क्या? क्लोम दरारें, ठीक है, चार जोड़ी क्लोम दरारें होती हैं जो दापन अर्थात ऑपरकुलम युक्त, यानी दापन ये एक अपर कुलम छिद्र के पास में होता है जो पार्श्वीय सह कोषों में स्थित होते हैं तथा सामान्यतः एक वायु आशय अर्थात तरण आशय, यानी आपके कह सकते हो एक वायु कोश कह सकते हो, यहाँ क्या कह सकते हो, एक वायु कोश भी उपस्थित होता है जो किन्हीं में एक वाहिका द्वारा, किन्हीं में क्या होता है, एक वाहिका द्वारा ग्रसनी से संबंधित रहता है अथवा डिपनई तथा कुछ अन्य मछलियों में फेफड़े सदस्य श्वसनीय प्रकार का होता है। यानी कुछ डिपनई वर्ग या कुछ अन्य मछलियां होती हैं उनमें फेफड़ों से भी क्या होता है, श्वसन होता है। ये बात ध्यान में रखनी है। ज़्यादातर मछलियों के अंदर किसके द्वारा होता है, क्लोम द्वारा के द्वारा या गलफड़ों के द्वारा होता है। लेकिन यहाँ पे जो एक आपको लाइन बताई गई है कि डिपनाई तथा कुछ अन्य मछलियों में फेफड़े सदस्य श्वसनीय प्रकार का होता है, यानी कुछ ऐसे सदस्य होते हैं डिपनाई वर्ग के जिनके अंदर जो होता है श्वसन किससे होता है, फेफड़ों से होता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। आगे आता है शीत रक्तीय। शीत का अर्थ है ठंडा, ब्लड आपको पता है गर्म के अंदर जल के अंदर रहती है, उनका रक्त कैसा होता है, शीत रक्तीय होती है। कैसी होती है, शीत रक्तीय होती है। पोइकिलोथर्मस, शीत रक्तीय को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, पोइकिलोथर्मस, या साइंस की भाषा में इसे क्या कहा गया है, पोइकिलोथर्मस जंतु। अब ये तो एक ही बात है, शीत रक्तीय या पोइकिलोथर्मस जंतु जिनका दैहिक तापमान वातावरण पर निर्भर करता है, यानी इनका जो शरीर का टेम्परेचर होता है वो किस पे निर्भर करता है, वातावरण पे निर्भर करता है। इसके जो लिंग होते हैं पृथक होते हैं, यानी कि लिंग पृथक का अर्थ है यहाँ पे ये कैसे होते हैं, एक लिंगी होते हैं। कैसे होते हैं, एक लिंगी जंतु होते हैं। आदर्श रूप से एक जोड़ी जननांग, एक जोड़ी जनन लिखा हुआ है यानी कि जननांग उपस्थित होते हैं। इस वर्ग की जो मछलियां होती हैं वो एक लिंगी होती हैं और इनके अंदर एक जोड़ी क्या होते हैं, जननांग उपस्थित होते हैं। निषेचन बाह्य प्रकार का होता है, आंतरिक निषेचन नहीं होता है। निषेचन कैसा होता है, फर्टिलाइजेशन बाह्य प्रकार का होता है, एक्सेंटेशन प्रकार का होता है। अंड अपेक्षाकृत सूक्ष्म एवं बहुत कम पीतक युक्त होते हैं और इसके अंडे होते हैं वो क्या होते हैं? सूक्ष्म होते हैं और इनके अंदर पीत बहुत ही कम मात्रा के अंतर्गत पाया जाता है। भ्रूणीय विकास कुछ अंश तक कायांतरण दर्शाता है, यानी जो भ्रूण का विकास होता है कुछ अंश तक का कायांतरण दर्शाता है, यानी काया के रूप में धीरे धीरे विकास होता है। अब आगे आता है इस समूह में जलीय मछलियां लेटिन पीसीज, यानी कि इस समूह के अंदर लेटिन भाषा में मछलियों को पीसीज कहा गया है। इस समूह में जलीय मछलियां सम्मिलित होती हैं। ये सभी प्रकार के जलीय वास स्थानों यानी सभी प्रकार के जलों के अंदर निवास करने वाली होती हैं। सभी प्रकार के जलीय वास स्थानों का अर्थ है लवणीय और अलवणीय, ठीक है। अर्थात समुद्र के अंदर, झील के अंदर, नदियों के अंदर, झरने के अंदर, साफ पानी के अंदर, गंदे पानी के अंदर, ठीक है। इन धरती पे जितने भी प्रकार का क्या पाया जाता है, पानी पाया जाता है। ये लिखा है जलीय वास स्थान, यानी जहाँ जल है और जीव आवास कर सकते हैं वहाँ पे ये मछलियाँ पाई जाती हैं। पुरातन काल से एक अत्यंत महत्वपूर्ण उद्योग इंडस्ट्री बनाती हैं, यानी जो मछलियां हैं पुरातन काल से, पुराने समय से एक इंडस्ट्री का निर्माण करती हैं। इंडस्ट्री का निर्माण करने का अर्थ है कि जो आपके मछलियां होती हैं वो खाने के रूप में काम आती हैं, भोजन के रूप में काम आती हैं। जो समुद्री तटीय इलाके हैं वहाँ पे रोटी से ज़्यादा मछलियों को खाया जाता है, मछलियों का व्यापार होता है। आपको पता है मत्स्य पालन क्या होता है, मत्स्य पालन राजस्थान में मत्स्य पालन कहाँ होता है? इधर अलवर भरतपुर साइड में मत्स्य पालन होता है, अपने यहाँ पे कम होता है, ठीक है। तो ये जो प्राचीन काल से ही, पुरातन काल से ही आपके इंडस्ट्री या उद्योग के रूप में मछलियों का उपयोग किया जा रहा है, क्योंकि ये मानव की खाद्य सामग्री होती हैं। क्या होती हैं? खाद्य सामग्री होती हैं। समुद्री तटीय जो निवास करने वाले लोग होते हैं वो ज़्यादा ही मांस मछलियों का उपयोग करते हैं, ठीक है। अब इस वर्ग की लगभग पच्चीस हजार जीवित जातियां हैं। अब जो आपके वर्ग अपना बात कर रहे हैं Osteichthyes की, इसकी जो है पच्चीस हजार जीवित जातियां हैं। कितनी हजार? पच्चीस हजार जीवित जातियां ज्ञात हैं। वर्ग Osteichthyes अर्थात अस्थिल मछलियों को विभिन्न विशेषज्ञों ने विभिन्न प्रकार से वर्गीकृत किया है। ये आपके वर्ग Osteichthyes है, इसको विभिन्न वैज्ञानिकों ने विभिन्न प्रकार से क्या किया है, वर्गीकृत किया है। अब जिनमें से कुछ प्रमुख है वैज्ञानिकों का नाम दिए हुए आपको, ये जॉर्डन है, गुडरिच है, ठीक है, और उसके बाद में आपके डीन है, नॉर्मन है, क्राउडर नॉर्मन, ठीक है, बर्ग है। तो ये आपको नाम दिए गए हैं और पीछे जो सन दिए गए हैं ये इनके लगभग जो है जन्म या कार्यकाल का सन दिया गया है। जैसे डीन का 1916 से 1923 तक इन्होंने अध्ययन किया और नॉर्मन 1931, ये इस तरह से जो सन दिए गए पीछे ध्यान रखने, ठीक है। निम्नलिखित वर्गीकरण स्टोर यूसीगर, स्टोरर स्टोरर, ठीक है, और यूसीगर के द्वारा दिए गए उप विभाजन पर आधारित है। अब ये जो नीचे अपन वर्गीकरण देंगे ये किसके द्वारा दिया हुआ है? एक तो स्टोरर नाम है और एक यूसीगर नाम है। ये दो वैज्ञानिक थे, उन्नीस सौ सत्तावन में इन्होंने जो वर्गीकरण दिया था, अपन उस वर्गीकरण के बारे में अध्ययन करें। बाकी जो ऊपर वैज्ञानिकों का नाम है उन्होंने भी वर्गीकरण दिए, लेकिन सभी जो वैज्ञानिक हैं उनके वर्गीकरण पढ़े नहीं जाते हैं। लेकिन आपके जो यहाँ पे विभाजन दिया गया है वो किसके द्वारा ये दिया गया है? स्टोरर और यूसीगर के द्वारा। अब अपन ने वर्ग ओस्टिकिटीज के बारे में अध्ययन किया है। ओस्टिकिटीज को आगे उपवर्गों में बांटा गया है, उपवर्गों को आगे गणों में बांटा गया है, फिर उपगणों के अंदर बांटा गया है, ठीक है। तो अपन बात करते हैं उपवर्ग की। किसकी? उपवर्ग की। उपवर्ग पेलियोटेरिजाई क्या है? उपवर्ग पेलियोटेरिजाई यानी आपके जो पोलियोजोइक या पेलियोजोइक काल पाया जाता था, बहुत अत्यंत प्राचीन काल, उस समय के जो मछलियाँ थी, उस काल की मछलियाँ थी, उनको यहाँ पे आपके क्या नाम दिया गया है? पेलियोटेरिजाई। ध्यान रखना, नाम थोड़े अटपटे हैं, एक दो बार पढ़ोगे तो समझ में आएगा, ठीक है। नहीं तो इसके अंदर क्या होता है कि एक बार पढ़ने के बाद में छोड़ देते हैं तो कुछ समझ में नहीं आता है, ठीक है। अब आर्ट्स वाले भाइयों को लाके ये नाम पढ़ाए जाए तो भी नहीं पढ़वाएँगे, क्योंकि उनकी प्रैक्टिस नहीं है। ये नहीं है कि उनको पढ़ना नहीं आता, एक दो बार वो पढ़ेंगे तो वो आपसे हो सकता है स्पीड से पढ़ ले, वो कमज़ोर आपसे वो भी नहीं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि अपन को इसके लिए बार बार अभ्यास की आवश्यकता है। ऐसे नहीं एक बार पढ़ा छोड़ दिया तो फिर एग्जाम के अंदर नाम आएगा तो समझ में नहीं आएगा कहाँ से आया, ठीक है। तो आप बार बार रिवीजन करोगे ना तो अपने आप याद हो जाएंगे। जैसे पेलियोटेरिजाई, अब आराम से पढ़ सकते हो, कोई समस्या है नहीं, ठीक है। जो पेलियोटेरिजाई है ये प्राचीन मछलियाँ हैं। क्या है? प्राचीन मछलियाँ हैं, पुरानी मछलियाँ हैं बहुत, ठीक है। इस उपवर्ग की मछलियाँ आदिम प्रीमेटिव, प्रीमेटिव कोई हिंदी में क्या कहा जाता है? आदिम या प्राचीन, ठीक है, आदिम यानी आदिकाल। जो पेलियोटेरिजाई उपवर्ग की मछलियां हैं, इस उपवर्ग की मछलियों में आदिम प्रकार के पंख होते हैं, यानी प्रिमेटिव प्रकार के फिन्स होते हैं। क्या होते हैं? प्रिमेटिव प्रकार के फिन्स होते हैं। अब इन मछलियों में पृष्ठ, पृष्ठ को इंग्लिश में कहते हैं डायरोल, और गुदा एनल, पंखों की पंख अरों यानी फिन्स रे की संख्या इनके आंतरिक अवलंबनों से तुलनात्मक अधिक होती है। अब ये लिखा हुआ है पृष्ठ है, पृष्ठ यानी ऊपर के, ठीक है, और गुदा पंख है, पंख अर है यानी पास वाले पंख है। इन सभी पंखों की संख्या इनके आंतरिक जो अवलंबन होते हैं जिनके द्वारा ढके रहते हैं उनसे क्या होती है? तुलनात्मक रूप से अधिक होती है। कितनी अधिक है ऐसा कुछ नहीं बताया। नासा छिद्र होता है, इनमें मुख्य गुहा से संबंधित नहीं होते। नासा छिद्र और मुख्य गुहा एक दूसरे से संबंधित इसमें नहीं होते, ठीक है। फिर अंतः कंकाल उपास्थिल होता है, अपन बात अस्थिल मछलियों की कर रहे थे, लेकिन वहाँ पे आपको बताया कि कुछ मछलियाँ उपास्थिल प्रकार की भी होती हैं तो इस उपवर्ग की मछलियाँ हैं। पेलियोटेरिजाई उपवर्ग की जो मछलियाँ हैं, वो उपास्थिल प्रकार की भी होती हैं। इन मछलियों के सिर पर एवं शरीर पर अस्थिल डर्मल पट्टियाँ, यानी बोनी डर्मल प्लेट्स पाई जाती हैं। यानी कि जो आपके मछलियाँ हैं पेलियोटेरिजाई की, इन मछलियों में सिर और शरीर पर अस्थिल अस्थिल मतलब हड्डियों से निर्मित डर्मल पट्टियाँ पाई जाती हैं। क्या पाई जाती हैं? डर्मल पट्टियाँ पाई जाती हैं और क्लेविकल अस्थियाँ उपस्थित होती हैं। इन मछलियों में क्या होती है? क्लेविकल अस्थियाँ उपस्थित होती हैं। इनका इन मछलियों को किस वर्ग में रखा गया है? अस्थिल वर्ग के अंतर्गत रखा गया है। बाकी अंत कंकाल इनका होता है, उपस्थिल प्रकार का होता है, बाह्य कंकाल अस्थिल प्रकार का होता है। समझ गए? अब आगे बात करते हैं, इस उपवर्ग को दो गणों में वर्गीकृत किया गया है। आपके पेलियोटेरिजाई हैं, इसे आगे दो गणों में विभक्त किया गया है। किसको? पेलियोटेरिजाई को आगे कितने गणों में विभाजित किया गया है? दो में। पेलियोटेरिजाई पेलियोटेरिजाई को आगे कितने गणों में विभाजित किया गया? दो गणों में। ठीक है, दो गणों में सबसे जो पहला गण है वो पॉलीपेप्टीरिफॉर्मिस। क्या है? पॉलीपेप्टेरिफॉर्मिस। अब इससे संबंधित गण होंगे, उनके पीछे ये फॉर्मिस वाला तो आए गए, लेकिन आगे क्या है इसका नाम? पॉलीपेप्टेरिफॉर्मिस। ठीक है, पॉलीपेप्टे जो रिफॉर्मिस गण है वो आपके उपवर्ग पेलियोटेरिजाई का है। पेलियोटेरिजाई का गण है पॉलीपेप्टेरिफॉर्मिस। इन मछलियों के शरीर पर गैनोइड शल्क पाए जाते हैं। मैंने आपके शुरुआत में बताए थे तीन प्रकार के शल्क, उन शल्कों में से इन पर जो शल्क पाए जाते हैं वो गैनोइड प्रकार के पाए जाते हैं। पृष्ठ पंख अनेक पंखिकाओं में विभाजित होता है जो कंटकों द्वारा अवलंबित रहता है। इनके अंदर पृष्ठ पंख होता है वो अनेक पंखिकाओं से विभाजित रहता है और जो कंटकों के द्वारा क्या रहता है? अवलंबित रहता है, यानी कि ढका रहता है। क्या रहता है? ढका रहता है। अवलंबित का अर्थ है ढका रहना। इनमें पालीमय युग्मित पंख होते हैं। पालीमय लोबेड, लोबेड यानी पालीमय का अर्थ है पाली के रूप में। क्या होता है? पाली के रूप में, यानी कि एक दूसरे के ऊपर आते हुए पंख ऐसे होते हैं। इनमें पाली में यानी कि एक दूसरे के ऊपर पाली के रूप में युग्मित पंख पाए जाते हैं जोड़े के रूप में। पूंछ डिफी सर्कल प्रकार की होती हैं। पहले जो वर्ग Osthiktis का अध्ययन किया था उसमें हेट्रोसर्किल के प्रकार की पाई जाती थी, लेकिन इसके अंदर पूंछ है वो डिफी सर्किल प्रकार की पाई जाती हैं। इन मछलियों का अंतः कंकाल, ठीक है, अंतः कंकाल अस्थिल प्रकार का होता है, अस्थियों से निर्मित होता है, ठीक है। वाताशय एयर ब्लेंडर यानी जहां से, या आप कह सकते हो जो इनके अंदर हवा या वायु जाने का छिद्र होता है उसे वाताशय कहते हैं, एयर ब्लेंडर कहते हैं, पालीमय होता है, ठीक है। यानी एयर ब्लेंडर के चारों ओर भी क्या होती हैं, पाली होती हैं, तथा अधर तल पर, अधर तल पर, अधर तल पर आंत, ठीक है, ऐसा ही लिखा हुआ है, अधर तल पर आंत्र में खुलता है। उदाहरण के लिए पॉलीपेप्टेरस, पॉलीपटेरस। अब इसका जो वाताशय होता है, एयर ब्लेंडर होता है, वो कैसा होता है, पाली में होता है, और अधर तल पर किसके अंदर खुलता है, आंत के अंदर खुलता है। और इसका जो उदाहरण है वो पॉलीपटेरस, क्या है, पॉलीपटेरस, ठीक है। अब उसके बाद में अपन बात करते हैं गण नंबर सेकंड की। सेकंड गण है एसीपेंस फॉर रिफॉर्मिस। एसीपेंस टुकड़ों में बांट के नाम पढ़ो, एसीपेंस रिफॉर्मिस। रिफॉर्मिस तो अब इसके जो उपगण हैं गण के बारे में आएगा, लेकिन आगे का नाम क्या है, एसीपेंस। इनकी जो त्वचा होती है, इनकी त्वचा पर भी गैनोइड प्रकार के डर्मल सल्क होते हैं। कैसे होते हैं, गैनोइड प्रकार के डर्मल सल्क होते हैं, तथा इन पर गैनाइन के आवरण का अभाव होता है। इनके ऊपर आवरण नहीं पाया जाता है। किसका, गैनाइन का आवरण नहीं पाया जाता है, लेकिन गैनोइड प्रकार के डर्मल सल्क जरूर होते हैं। खोपड़ी की अस्थियां अल्प विकसित, इनकी जो खोपड़ी की अस्थियां होती हैं वो कैसी होती हैं, अल्प विकसित तथा जबड़े दुबले तथा दंतविहीन होते हैं। इनका जो जबड़ा होता है, जबड़े के अंदर जबड़े दुबले होते हैं और क्या होते हैं, दंतविहीन, दांत नहीं होते। पंख युग्मित, चौड़े तथा पूंछ हेट्रोसर्किल प्रकार की होती हैं। इनकी जो पूंछ होती है वो कैसी होती हैं, हेट्रोसर्किल प्रकार की होती हैं। पंख युग्मित होते हैं और कैसे होते हैं, चौड़े होते हैं। युग्मित होते हैं और कैसे होते हैं, चौड़े होते हैं। आज में सर्पिल वाल्व उपस्थित होता है अग्रभाग में इसके, ठीक है।
अग्रभाग में सर्किल वालों उपस्थित होता है। उदाहरण के लिए एसीपेंसर और पॉलीडोन, ये मछलियों के नाम है। उदाहरण के लिए एसीपेंसर और पॉलीडोन है, वो इस वर्ग से, इस गण से संबंधित होती हैं। अब आगे बात करें अपन उपवर्ग सेकंड की। उपवर्ग सेकंड की आज के जो क्लास में सबसे पहला आपका उपवर्ग था ये पोलियोटेरिजाई। क्या था? पोलियोटेरिजाई। अब पोलियोटेरिजाई के बाद में अध्ययन करने के बाद में अपन उपवर्ग सेकंड के बारे में अध्ययन करेंगे। उपवर्ग आपका जो सेकंड है वो आपके है एक्टिनोपटेरिजी। क्या है? एक्टिनोपटेरिजी या नियोपटेरिजी, या इसे कहते हैं टिलीपोस्टियाई। क्या है? टिलीपोस्टियाई। ये इस उपवर्ग सेकंड का नाम है, एक्टिनोपटेरिजी या नियोपटेरिजी, या इसे आप कह सकते हैं टेलीपोस्टियाई। ठीक है, उपवर्ग आपका सेकंड। अब इस उपवर्ग के अंदर या आप कह सकते हो एक्टिनोपटेरिजी उपवर्ग के अंतर्गत मछलियों में पृष्ठ एवं गुदा पंखों की पंख अंश या फिन्स रे की संख्या इनके आंतरिक कंकाली अवलंबों के समान रहती है। अपन ने पहले के अंदर जो अध्ययन किया था वो तुलनात्मक रूप से पृष्ठ, गुदा और पंख थे ना, उनसे अंश पंखों की संख्या तुलनात्मक रूप से अधिक थी, लेकिन यहाँ पे इनके जो अंतः कंकाली अवलंबों की जो संख्या है वो कैसी रहती है? बराबर रहती है। नासा छिद्र मुख गुहा से संबंधित नहीं होते हैं। इनमें भी जो नासा छिद्र होता है वो मुख गुहा से संबंधित नहीं होता है। उसके बाद में अंतः कंकाल कैसा होता है? अस्थिल प्रकार का होता है। अंतः कंकाल कैसा होता है? अस्थिल प्रकार का होता है। और क्लेविकल अस्थियों का अभाव पाया जाता है। जो इससे पहले की पहले का ऊपर था उसके अंदर क्लेविकल अस्थियां या क्लेविकल हड्डियां पाई जाती थी, लेकिन इन मछलियों के अंदर अभाव पाया जाता है। पूंछ होमोसर्किल प्रकार की होती है। पूंछ होती है वो कैसे प्रकार की होती है? होमोसर्किल प्रकार की होती है। और इससे पहले मैं आपने अध्ययन किया था हेटेरोसर्किल प्रकार की या हेटेरोसर्किल प्रकार की थी। अब इसमें पूंछ होमोसर्किल प्रकार की पाई जाती है और सल्कोइड और टिनोइड प्रकार के इनमें क्या पाए जाते हैं? सल्क पाए जाते हैं। अपन ने पहले जो अध्ययन किया था उसमें गैनोइड प्रकार के सल्क पाए जाते थे। कैसे? गैनोइड प्रकार के। अब इसके अंदर जो मछलियों में पाए जाते हैं वो सल्कोइड और टिनोइड प्रकार के होते हैं। इन मछलियों में क्लोम एक रक्षात्मक आवरण परम द्वारा ढके रहते हैं। इनके अंदर जो गिल्स होते हैं या क्लोम होते हैं वो एक रक्षात्मक आवरण के द्वारा ढके रहते हैं। इस उपवर्ग को दो महागणों के अंदर महा दो महागणों में वर्गीकृत किया गया है। एक तो होलिस्टियाई, होलो स्टीआई, ठीक है, और दूसरा है टीलियोस्टियाई। यानी कि आपके एक्टिनो पटेरिजी या नियोपटेरिजी या इसे आप कह सकते हो टेलियोपोस्टियाई, इन्हें आगे दो महागणों में विभाजित किया गया है। आपके एक तो होलोस्टियाई और एक टीलियोस्टियाई, ठीक है। अब अपन आगे बात करते हैं होलोस्टियाई की। किसकी? होलोस्टियाई। अब जो आपका अधिगण है या महागण है होलोस्टियाई, इस होलोस्टियाई की मछलियां हैं उनकी त्वचा पर गैनोइड प्रकार के और साइक्लोइड प्रकार के शल्क उपस्थित होते हैं। होलोस्टियाई प्रकार की जो मछलियां होती हैं या इस गण की जो मछलियां होती हैं उनमें त्वचा पर गैनोइड और सल्कोइड प्रकार के शल्क उपस्थित होते हैं। अंतःकंकाल पूर्णतया अस्थिल, अंतःकंकाल पूरी तरह से बॉन्डी होता है। बोन, बोन यानी कि इंग्लिश में बोन अस्थि को कहता है, तो बोनी यानी कि पूरी तरह से क्या होता, कैसा होता है? अंतःकंकाल पूर्णतया अस्थिल होता है, इनमें उपस्थितियां नहीं होती। पूंछ होमोसर्किल प्रकार की होती हैं, इनमें पूंछ पाई जाती हैं, वो होमोसर्किल प्रकार की पाई जाती हैं। मछलियों में स्पाइरेकल अनुपस्थित होते हैं, यानी होलिस्टियाई प्रकार की जो मछलियां होती हैं उनमें क्या अनुपस्थित होता है? स्पाइरेकल छिद्र होता है, वो अनुपस्थित होता है। वापस इस महागण को दो गणों में विभाजित किया गया है, यानी अधिगण कहो या महागण कहो, ठीक है, अधिगण कहो या महागण कहो। इस महागण को वापस कितने भागों में? वापस दो गणों के अंदर बांटा गया है।
वापस दो गण कौन कौन से? एक तो है आपके एमीफॉर्मिस। क्या है? एमीफॉर्मिस। अब एमीफॉर्मिस गण की जो मछलियां होती हैं, एमीफॉर्मिस गण की जो मछलियां होती हैं, इन मछलियों का प्रोथ गोलाकार तथा जबड़े छोटे होते हैं। प्रोथ यानी मुख का जो अगला भाग होता है उसे प्रोथ कहा गया है। मुख का क्या है? अगला भाग, जिसे क्या कहा गया? प्रोथ कहा गया। प्रोथ कैसा होता है? गोलाकार, और जबड़े इसमें कैसे होते हैं? छोटे होते हैं। जबड़े कैसे होते हैं? छोटे होते हैं। इनके शरीर के पश्चिम भाग पर साइक्लोइड, शरीर के पश्चिम भाग पर साइक्लोइड तथा सिर पर गैनोइड शल्क पाए जाते हैं। यानी कि साइक्लोइड और गैनोइड दोनों प्रकार के शल्क पाए जाते हैं। पीछे के भाग पे तो पाए जाते हैं आपके साइक्लोइड प्रकार के, और आगे के भाग पर पाए जाते हैं गैनोइड प्रकार के शल्क। कशेरुक एम्पीसिलस प्रकार के होते हैं तथा इनके मध्य से नोटोकॉर्ड अवलंबित रहती हैं। नोटोकॉर्ड क्या रहती हैं? अवलंबित रहती हैं। यानी कि इनके मध्य क्या रहती हैं? नोटोकॉर्ड अवलंबित रहती हैं या नियंत्रित रहती हैं। नियंत्रित भी कह सकते हो, अवलंबित भी कह सकते हो। नियंत्रित का अर्थ है जहाँ पूरी जगह बनी रहना, ठीक है, पूरी लंबाई में बनी रहना, निरंतर, यानी जहाँ इसकी पूरी जो लंबाई है उसके बीच में नोटोकॉर्ड भी उपस्थित होती है। आंत में स्पाइरल वाल्व अवशेषी अंग के रूप में पाया जाता है। इसमें जो स्पाइरल वाल्व है वो आंत के अंदर, किसके अंदर? आंत के अंदर पाया जाता है अवशेषी अंग के रूप में। कैसे? अवशेषी अंग के रूप में, वेस्टलेज ऑर्गन्स के रूप में पाया जाता है। पाइलोरिक पाइलोरिक चौकी उपस्थित होती है। पाइलोरिक जो चौकी होती है वो इसके अंदर क्या होती है? उपस्थित होती है। उदाहरण के लिए एमिया, उदाहरण के लिए क्या है? एमिया। यानी आपके जो एमीफॉर्मिस, इस एमिया जीव के नाम पे ही इस गण का नाम क्या पड़ा है? एमीफॉर्मिस। एमीफॉर्मिस मछलियों का जो प्रोथ होता है वो गोलाकार होता है और इनके जो जबड़े होते हैं, इनके क्या होते हैं? जो जबड़े होते हैं वो छोटे होते हैं। शरीर के पीछे के भाग पे तो साइक्लोइड प्रकार के शल्क पाए जाते हैं और आगे के भाग पे गैनोइड प्रकार के शल्क पाए जाते हैं। और कशेरुक होती हैं वो इनके मध्य नोटोकॉर्ड, कशेरुकों के मध्य नोटोकॉर्ड अवलंबित रहती हैं शरीर के समांतर। और इसमें जो आंत में स्पाइरल वाल्व अवशेषी अंग के रूप में पाया जाता है और पाइलोरिक चौकी उपस्थित होती है। ये तो किस गण की बात थी? गण एमीफॉर्मिस। और ये एमीफॉर्मिस किस महागण का भाग है? होलिस्टियाई। होलिस्टियाई का एक तो आपके हो गया एमीफॉर्मिस, क्या हो गया? एमीफॉर्मिस। ठीक है, अब अपन आगे बात करते हैं एमीफॉर्मिस के बाद में दूसरे गण की। दूसरे गण का नाम है लेपिडोस्टिफॉर्मिस। क्या है? लेपिडोस्टिफॉर्मिस। दूसरा क्या है? लेपिडोस्टिफॉर्मिस। लेपिडोस्टिफॉर्मिस। ये बात आपको समझ में आई कि जो अधिगण या महागण होलिस्टे है इसे दो भागों में बांटा गया है, एक तो एमीफॉर्मिस और लेपिडोस्टिफॉर्मिस। तो अब अपन बात करते हैं लेपिडोस्टिफॉर्मिस की। किसकी? लेपिडोस्टिफॉर्मिस की। जो लेपिडोस्टिफॉर्मिस है इनकी प्रोथ, प्रोथ यानी कि आगे का भाग, ठीक है, मुख का आगे का भाग काफी लंबा और जबड़े चौड़े होते हैं। लेपिडोस्टिफॉर्मिस मछलियां होती हैं उनके जबड़े कैसे होते हैं? चौड़े होते हैं। इनकी त्वचा पर गेनोइड शल्क पाए जाते हैं। कैसे पाए जाते हैं? गेनोइड शल्क पाए जाते हैं। और जो कशेरुक होते हैं वो ओप्रियोसिलस होते हैं और नोटोकॉर्ड अनुपस्थित होती है। इनमें नोटोकॉर्ड क्या होती है? अनुपस्थित होती हैं। और इस गण से जो पहले का गण था उस गण के अंदर क्या होती है? नोटोकॉर्ड उपस्थित थी। और पाइलोरिक सीकी जो होता है वो भी अनुपस्थित होता है। और इसका उदाहरण क्या है? लिपिडोस्टिमस। क्या है? लिपिडोस्टिमस। अब आगे जो आपके अधिगण हैं टीलियोस्टियाई, उसका अध्ययन अपन आपकी अगली क्लास के अंदर करेंगे, क्योंकि ये जो अधिगण टीलियोस्टियाई है इसके काफी इसे दस चौदह गणों के अंदर बांटा गया। कितने गणों के अंदर? चौदह गणों के अंदर बांटा गया है। तो ये चैप्टर बड़ा होने के कारण आपका ये वीडियो बड़ा हो जाएगा, इसलिए अपन इसे नेक्स्ट क्लास के अंदर देखेंगे। ठीक है, धन्यवाद।